कैलाशपुर गांव के निकट एक घना जंगल था। उस जंगल में रहने वाले एक शेर ने पूरे गांव में आतंक मचा रखा था। वह रोज गांव में घुस आता और मुर्गियों, बकरियों और अन्य पालतू पशुओं को मार कर खा जाता। शाम को जंगल से गुजरने वाले राहगीर भी उसका शिकार बन जाते। उसके डर से अंधेरा होने के बाद से गांव वालों ने अपने घरों से बाहर निकलना छोड़ दिया था। एक दिन गांव के साहसी युवकों ने शेर के आने वाले रास्ते में पिंजरा रखकर उसे पकड़ लिया। रात हो चली थी, इसलिए वे पिंजरे को वहीं छोड़कर अपने घर वापस आ गए। इधर पिंजरे में बंद शेर ने पिंजरे से बाहर निकलने का बहुत प्रयास किया, लेकिन सफल न हो सका। उसने मदद के लिए काफी शोर मचाया, किंतु वहां कोई सुनने वाला नहीं था। वह थकहार कर पिंजरे में बैठ गया। कुछ देर बाद उस रास्ते से एक ब्राह्मण गुजरा। वह दूसरे गांव में पूजा करके वापस लौट रहा था। शेर ने जब उसे देखा तो आवाज लगाकर उसे अपने पास बुलाया और गिड़गिड़ाते हुए बोला,
ब्राह्मण देव, मुझे इस पिंजरे से बाहर निकालिए, मैं आपका जीवन भर आभारी रहूंगा।
मैंने तुम्हें पिंजरे से बाहर निकाला तो तुम मुझे मारकर खा जाओगे।
मैं वचन देता हूँ ब्राह्मण देव कि मैं आपको नहीं मारूंगा और चुपचाप जंगल चला जाऊंगा, मुझ पर विश्वास करें।
ब्राह्मण एक दयालु व्यक्ति था। उसे शेर पर दया आ गई और उसने पिंजरे का दरवाजा खोल दिया। दरवाजा खुलते ही शेर पिंजरे से बाहर आ गया और ब्राह्मण पर झपटने लगा। यह देख ब्राह्मण डर के मारे पीछे हटते हुए बोला,
तुमने मुझे वचन दिया था कि तुम मुझे नहीं मारोगे, तुम अपना वचन कैसे तोड़ सकते हो? मुझे यहाँ से जाने दो।
मैं कई दिनों से भूखा हूँ और मेरा शिकार मेरे सामने है, मैं तुम्हें जाने क्यों दूं? तुम्हें खाकर मैं अपनी भूख मिटाऊंगा।
पेड़ पर बैठा एक बंदर ये सारा नजारा देख रहा था। वह शेर की धूर्तता से वाकिफ था। ब्राह्मण के बचाव के लिए वह पेड़ से नीचे उतरा और बोला,
क्या बात है, आप लोगों के बीच क्या बहस चल रही है?
पुजारी ने उसे पूरी बात बता दी, जिसे सुनकर बंदर हंस पड़ा।
क्या मजाक कर रहे हो ब्राह्मण देव? जंगल का राजा, इतना बड़ा शेर इस छोटे से पिंजरे में कहाँ समा सकता है? मैं तो ये मान ही नहीं सकता।
ये बिल्कुल सच है।
अपनी आंखों से देखे बिना मैं आपकी बात भी नहीं मान सकता वनराज।
मैं अभी तुम्हें इस पिंजरे में जाकर दिखाता हूँ।
इतना कहकर शेर मुड़ा और पिंजरे के अंदर चला गया।
लेकिन ये पिंजरा तो खुला हुआ है, आप तो इससे खुद ही बाहर आ सकते थे।
बंदर की इस बात पर शेर चिढ़ गया और बोला,
इसका दरवाजा बाहर से बंद था।
बंदर ब्राह्मण से बोला,
जरा दिखाओ तो ये दरवाजा कैसे बंद था।
ब्राह्मण ने आगे बढ़कर पिंजरे का दरवाजा बंद कर दिया। शेर फिर से पिंजरे में बंद हो चुका था।
इस धूर्त शेर को यहीं बंद रहने दो, अपना वचन तोड़ने का फल इसे मिलना चाहिए।
इसके बाद बंदर और ब्राह्मण वहां से चलते बने। अगले दिन गांव वालों ने जाकर शेर का काम तमाम कर दिया। इस कहानी को देखने के लिए धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।